हेलो फ्रेंड्स, नाश्कार, मैं विक्रम गॉड रीगोड भारत में आपका सौगत करता हूँ, आज हम बात करेंगे एक ऐसी लडाई की जो भारत के पूर्वी हिस्से में लडी गई, वो किसी टेक्स्ट बुक में नहीं है, क्यों नहीं है, इसका कारण टेक्स्ट बुक यह जब बेतर जाने, एक भीशन युद्ध जो आसाम में लडा गया, आज से तकरीमन आट सो नो सो साल पहले, एक भीशन युद्ध जो परतिशोद भी था, उस काम के लिए जो हमारी संस्किती को मिटाने के लिए किया गया, यह युद्ध था राजा परतु और बक्तियार खिल जी कौन था, और एक विडबना के बारे में लास्त में बात करेंगे, अन्त में बात करेंगे, कि इन दो नामों से जुड़ी हुई विडबना क्या है, आज कहा साम, सन 1200 में कामरूप प्रदेश के नाम से जाना जाता था, ग्यारा सो पिचासी से लेकर, बारा सो कामरूप प्रदेश के राजा थे, राजा प्रथो, उसी समय कुदुप दिन एबग का एक सिपसलार, बक्तियार खिल जीर, जो तुर्की नसल का था, अफगानिस्तान से आया था, अपने आस पास के प्रदेशों को जीतता हुआ, बंगार पहुंचता है, रास्ते में वो ए इस दवाई को जानने वाले वैद तयार कहा होते हैं, उसके साब उसको जानकारी मिलते हैं नालंदा की, नालंदा हमारे लिए प्रतिस्टा का प्रश्ण है, जिसको बक्तियार खिल जी ने तहस नहस कर दिया, कि वहल नालंदा को ही नहीं, उसके आस पास के और विश्वदा थे. उनको किताबों के साथ, इसके सारे साहित्थे के साथ उसको जला दिया गए, चैनल वह विक्रम्शिला हो या नारंडा हो और भी आसपास के विश्व दहरें को जला दिया कि है. यह हमारी स्निस्किति के लिए एक आघाब था, अब यहां जीतने के बाद, बंगाल के छोटे-छोटे राज्य जीतने के बाद, बक्तियार खिंजी पहुंचता है असाम यहां तक पहुँचने के लिए जहां से जब उसने जंग शुरू की थी और असाम तक पहुँचने तक वो जिस नीती पे काम कर रहा था उसको कहते है जुलसी हुई धर्ती स्क्रॉस्ट अर्थ पॉलिसी इस पॉलिसी के बारे में आप गुगल भी कर सकते है जुलसी धर्ती एक युद्धनिती है जिसमें दुश्मन से जुड़ी हुई हर चीज हर रिसॉर्स को बुरी तरह तहस नहस कर दिया जाता है उसको यहिए उसी रनुह दिया जए जुलसी हुई धर्ती कोई भी ऐसा रिसोर्स जो दुश्मन इस्तवल कर सक्ता है छहिए वह मालवी रिसोर्स हो या रकर्टिक रिसोर्स कोई भी रिसौर्स जो दुश्मन इस्तमाल कर सकता है उसको खतम कर दिया जाता है तहस-थनहस कर दिया जाता है उसी रणनीतियों कहते है छुलसी विधर्ति अब इसी रणनीती पर काम करते हुए बक्तियार खिलजी पहुंसता है आसान या कामरूप प्रदेश उस समय के कामरूप प्रदेश और वहां उसका सामना होता है राजा प्रथु से राजा प्रथु के अंदर इस बात का प्रथिशोद लेने की इच्छा थी इस बात से वो गुसा थे कि उसने हमारी संस्कृति से जुड़ी हुई तमाम चीजों को रास्ते में आने वारी तमाम चीजों को तहस नहस कर दिया इसको बदला लेने के लिए उन्होंने एक शबत ली कि अगर बक्तियार खिलजी ब्रह्मपत्र पार कर गया तो मैं अग्निसमादी ले लूँगा बक्तियार खिलजी के लिए इसको जीतना जरूरी था कि वो अतिबब जाना जाता था था कि सिल्क रूट पर नियंतर्न प्र कि असाम पहुंचता ह है तो राजय प्रतु उसका भीशर युद्ध होता है मार्च बारासो छै में भीशर युद्ध होता है आप वस युद्ध की कंपड़ना कि लिए जिसमें 12000 अफगानीसानिक बक्तियार घंडे तली 12000 अफगानीशानिक असाम के युद्धाउं से बि वो योधा एक प्रतिशोद लेने की भावना से बक्तार खिल्जी से बिढ़ते है और 12,000 सेनिकों में से 11,900 सेनिकों मौत के घाट गार दिया जाता है। कितना भीषण युद रहा होगा वो क्या शण रहा होगा उस प्रतिशोद को लेने के कितनी प्रमल भावना होगी और इस भावना के तले लड़े उन युद्धाओं को हमारे इतिहास में हम नहीं पाते हैं तो ये चर्चा का विशे है क्यों ऐसा क्यों बक्तियार खिल्जी की वहां हार हुई उसने वहीं पुराना तरीका उसने अपना माफी मांगी राजा पर्थू से राजा पर्थू ने उसको माफ भी कर दिया सौ सैनिकों को गरिफतार किया और उसको उसको गोड़े पर मिठाकर अफगान के लिए रवाना कर दिया और कहा कि रास्ते में जो भी म पहुंचा जहां पर उसके बतीजे ने ये सारी कहाने सुनने के बाद अली मर्दा उसका बतीजे ने उसका सर कलंग कर दिया अब इससे जुड़ी विडंबना क्या है ये था एक शन जो हमारे योधा ने जिया एक प्रतिशोध लेने की भावना और एक अक्रांता को रोकना उस शन को हमारे तिहास में नहीं है वो एक अलग विशाय है मगर इससे जुड़ी विडंबना क्या है राजा पृथु जुन्हों ने इतना वीरोचित काम किया इतनी वीरता दिखाई मगर उनका जिक्र इतिहास में कहीं नहीं है गोहाटी के पास लगे हुए शीरा लेक को अगर छोड़ दिया जाए तो हमें उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है आप अपने आसपास देख सकते हैं कोई सड़क कोई इमारत कोई भी समारक राजा पृथु के नाम से नहीं है इसके विपरीथ बख्तियार खिल जी के नाम से एक चोटा सा शहर है बख्तियार पूर पुर्ण के वर्तमान मुख्य मंत्री नितिश कुमार जी का ग्रहनगर है यह एक विडबनाई है कि हमें इस प्रकार की जानकारी से बंचित रखा जाता है और भी ऐसी जानकारीया मैं आप से साज़ा करता रहूँगा और उमीद है आप आगे इन को शेर करेंगे तकी आने वाली generation को आने वाली PD को इन चीजों के बारे में पता लगे हमारे heroes, हमारे gvijetाओं के बारे में heroes के बारे में पता लगे कि कैसे कैसे वीर लोग हमारे इस भा और अपर लाम किया है, दोने वाद